जो लोग तनाव में रहते हैं या उनको अधिक गुस्सा आता है, उनको ये Video आखिरी तक देखना चाहिए, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ने ऐसे लोगों के लिए क्या कहा है और ऐसे लोगों को इससे मुक्ति पाने के लिए कौन सा रास्ता उन्होंने बताया है। सभी भक्तगणों को राम राम और प्रेम से बोलिए सीता राम, राधे कृष्ण, हर हर महादेव, हर हर महादेव। अब अगर आप पहली बार इस चैनल पर Video देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि अपडेट आपको मिलता रहे। भगवान श्री कृष्ण ने तनाव मुक्त होने के लिए क्या कहा है और तनाव में रहने वाले लोगों की मेन समस्या क्या है, ये जानना इस Video का विषय है। भगवान श्री कृष्ण सिर्फ कर्म करने के लिए कहते हैं और कर्म के अलावा उन्होंने कहा है कि कर्म पर ही तुम्हारा अधिकार है, कर्म के फल पर तुम्हारा अधिकार नहीं है। इसलिए कर्म को फल की इच्छा के लिए मत करो। कुछ लोगों की आदत होती है कि अगर वह कोई कर्म करते हैं तो उसके परिणाम का उन्हें बेसब्री से इंतजार होता है। मन मुताबिक परिणाम न आने पर वह तनाव का शिकार होते हैं और ऐसे में ये श्लोक आपको पढ़ना चाहिए। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्मफल हेतु मूर्माते सगोस्त कर्मणि। ये श्लोक Geeta का आपको पढ़ना चाहिए कि भगवान श्री कृष्ण ने ये कहा है। आगे बढ़ते हैं। वस्तुओं के बारे में सोचते रहने से मनुष्य को उनसे क्या हो जाता है, लगाव, अटैचमेंट हो जाता है। इससे उनमें कामना की इच्छा पैदा हो जाती है और कामनाओं में बाधा आने से मन में क्रोध उत्पन्न होता है। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि चीजों से लगाव नहीं हो, सिर्फ कर्म में लीन रहा जाए। मनुष्य जब किसी वस्तु से लगाव करता है और वह उसे नहीं मिलती तो ऐसी स्थिति में वो तनावग्रस्त हो जाता है और उसे गुस्सा भी आता है। अब श्लोक यहाँ पर सुनिए। ध्यायातो विषयान विषयान पुंसः सगस्ते स्वपूज पायते सगास्तम जायते कामः कामा क्रोधो विजायते। ये श्लोक आपको पढ़ना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। मनुष्य अपनी इंद्री पर संयम रखने वाले जो भी हैं, वह अपनी तत्परता से ज्ञान प्राप्त करते हैं और ज्ञान मिल जाने पर जल्द ही वो परम शांति भी प्राप्त कर लेते हैं। मानसिक तनाव से दूर रहते हैं और ये सबसे अच्छा एक उपाय है। अब यहाँ पर यह श्लोक काम आता है, श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रिय ज्ञानम लब्धा पराम शांति मचरेणा दिगच्छति। ये श्लोक आपको पढ़ना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि चिंता से ही दुख उत्पन्न होता है, किसी अन्य कारण से नहीं। जो व्यक्ति इस बात को समझ लेता है वह चिंता से मुक्त हो जाता है और वह सुखी, शांत और सभी इच्छाओं पर विजय प्राप्त करने वाला होता है, इच्छा मुक्त होता है। यहाँ पर ये श्लोक काम आता है, चिंतया जायते दुखम नान्यथे हेति निस्रही तया हीनम सुखी शांतम सर्वत्र गलत स्पृह। तो भगवान श्री कृष्ण ने यहाँ सरल शब्दों में कहा है कि आपको किसी से ज्यादा लगाव नहीं करना चाहिए, वस्तुओं से तो बिल्कुल ही लगाव नहीं करना चाहिए। आप अपना कर्म करते रहें, फल की इच्छा बिल्कुल ना करें और आप ये समझ लें कि भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को Gita के उपदेश दे रहे थे, उन उपदेशों को वो भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को नहीं दे रहे थे, वो इस सृष्टि के हर मानव को ये उपदेश दे रहे थे कि अगर जीवन में आगे बढ़ना है, खुशियां प्राप्त करनी है, समस्याओं से दूर होना है, तनाव मुक्त होना है और आपके गुस्से पर काबू पाना है, तो इन Gita के जो उपदेश थे उनको आपको पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए। ये Gita के उपदेश थे जो भगवान श्री कृष्ण सिर्फ अर्जुन को नहीं पूरी सृष्टि को दे रहे थे। और पिछली Video में हमने आपको बताया था कि भगवान श्री कृष्ण जब ये उपदेश अर्जुन को दे रहे थे तो चार लोग और उन उपदेशों को सुन रहे थे। हनुमान जी उन उपदेशों को सुन रहे थे, बर्बरीक उन उपदेशों को सुन रहे थे और संजय उन उपदेशों को सुन रहे थे और धृतराष्ट्र को भी वो उपदेश सुना रहे थे। तो ये भगवान श्री कृष्ण ने पूरी सृष्टि को, पूरे संसार को ये उपदेश दिए, तो इन उपदेशों को आपको पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए। मैं देता हूं अपनी वाणी को विराम और ये संदेश सभी भक्तगणों तक आपको शेयर करना चाहिए। Geeta का जो उपदेश श्री कृष्ण ने आप सभी के लिए दिया है उनको पढ़ना चाहिए। श्रीमद् भगवत Gita को प्रणाम करके आपको जीवन में आगे बढ़ना चाहिए और ये संदेश शेयर करें और प्रेम से बोलें सीताराम, राधे कृष्ण, हर हर महादेव, हर हर महादेव।